हाँ जी, तो क्या हाल है सबके? अब एग्ज़ाम पास आ गया है और उम्मीद करता हूँ कि अभी तक सारी तैयारियाँ पैक हो चुकी होंगी, आपके मैराथन्स कंप्लीट हो गए हैं, पीवाईक्यू करवा दिए हैं, सीडीएस एनडीएस सबके आपका वाइंड अप चीज़ें हो चुकी हैं। तो अब लास्ट टाइम पे सर क्या करना है, कल सुनो मेरी बात, 12 बजे तक दोपहर में 2 बजे तक जो भी पढ़ना है सब करना। दोपहर में 2 बजे के बाद मम्मी पापा के साथ बैठना। जिंदगी परसों बदलने वाली है, तो उसके लिए आपका क्या करना है, उसके लिए उनका आशीर्वाद बहुत ज़रूरी है। अभी तक पढ़ाई में शायद वो टाइम ना मिल पाया हो जितना उनसे बात करने की ज़रूरत थी, और किसी से कल कोई बात नहीं करनी है, सिर्फ माँ बाप के सिवा। मम्मी पापा से बात करना। परसों सुबह Exam Center पे जाने से पहले भगवान का आशीर्वाद ले लेना। जब भगवान का आशीर्वाद आपका साथ होगा तो मेहनत भी आपका जो की हुई है वो दोनों मिलके किस्मत और मेहनत आपका एक नंबर आपका रोल प्ले करेंगी। इसके अलावा मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई है ताकि आपका Exam Center पे जाने से पहले क्या-क्या लेके जाना चाहिए वो आपको पता होना चाहिए। तो Exam Center पे जाने से पहले देखो बच्चे, आधार कार्ड तो आपका कैरी करना ही करना, इसके अलावा ब्लैक बॉल पेन लेके जाना, ब्लैक बॉल पेन के अलावा एडमिट कार्ड कैरी कर लेना। ये तीन चीजें आपके पास नेसेसरी होनी ही चाहिए जो कि आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा इंस्ट्रक्शन सेट आपके पास आता है, उस इंस्ट्रक्शन सेट को डाउनलोड कर लेना। Whatever the things which is required should be carried to the exam center. Also, अगर आपका कोई बच्चा ये चाहता है कि मैं अपने नोट्स रिवाइज कर लूं तो एक बैग ले जाना, वहां पर हर सेंटर पर आपका बैग जमा करने के पूरे पूरे आपका बंदोबस्त होते हैं, और अपने नोट्स आपका कैरी करके ले जाना। पर नोट्स को अच्छी तरीके से रखना, कहीं पे खो ना जाए और उनको आपका आसानी से यूज़ कर सको आप। तो बस लास्ट टाइम पे इतनी ही टिप्स हैं मेरी तरफ से। आपका जो है पूरा प्यार आपके साथ है, और यकीन मानो कि आपसे ज़्यादा डर हमको लगता है, हमें आपका जो है ज़्यादा फिक्र रहती है कि यार एक मेरा बच्चा इतना आपका काम करके आया, मेरा भाई, जो भी मेरे दोस्त हैं सब आपका इतनी मेहनत करके गए हैं, तो उनको आपका जो है उनका रिजल्ट मिलना चाहिए। तो तुम विनिंग आओगे, विनिंग कलर्स के साथ वापस आओगे। यकीन मानो कि जब तुम झंडा लहरा के आओगे तो हमसे आपका जो है ज़्यादा खुश कोई नहीं होगा दोस्त, ठीक है? क्योंकि मैं समझता हूँ कि आपका उसका दुख और आपका खुशी क्या होती है, क्योंकि उस चीज़ से हमने जिया है वापस। तो ऑल the very best, खुश रहना, एंजॉय करना और अच्छे से पेपर को फोड़ के आना। कल के दोपहर के बाद कोई पढ़ाई मत करना, इस चीज़ को आपका मेरे दिमाग में रख लेना। चलो फिर मिलते हैं, जय हिंद।